25 जुलाई 2001 का ये वारदात है। दिल्ली के अशोका रोड पर एक बंगले के सामने, अपने घर के सामने एक महिला खड़ी हुई थी। वो महिला इससे पहले कि कुछ समझ पाती, तीन नकाबपोश उसके सामने आते हैं और ताबड़तोड़ उस पर गोलियां बरसा देते हैं। जैसे ही उस महिला को गोली लगती है, महिला ज़मीन पर गिर जाती है और वो तीनों के तीनों लोग जो नकाब में थे, 800 मारुति कार में बैठते हैं और वहाँ से फ़रार हो जाते हैं, भाग जाते हैं। गोली की आवाज़ सुनने के बाद वहाँ आसपास के कुछ लोग खड़े हुए थे, उन्होंने उस महिला को उठाया और सीधा राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल लेके जाते हैं। वहाँ जाके उपचार के लिए जब भर्ती कराया जाता है तो डॉक्टर आकर कहते हैं कि हमें माफ़ कर देना, हम इन्हें बचा नहीं सके। दरअसल अगले दिन अखबार में खबर छपती है कि मिर्ज़ापुर की सांसद फूलन देवी, जिसको बैंडेड क्वीन के नाम से भी जानते थे, जिसको दस्यु सुंदरी के नाम से भी जाना जाता है, वो महिला अब इस दुनिया में नहीं रही। और एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो चुका था कि आखिरकार वो तीन नकाबपोश कौन थे, किसने इस सांसद को मारा है, किसने दस्यु सुंदरी फूलन देवी को मारा है। ठीक दो दिन के बाद देहरादून के एक पुलिस स्टेशन में एक 25 साल का युवा पहुंचता है, जो कि अपना नाम बताता है पंकज सिंह राणा उर्फ शेर सिंह राणा। और वो जो बात पुलिस के सामने कहानी बताता है उसको सुनने के बाद हर किसी के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक कातिल जिसने एक सांसद को मारा है, जाहिर सी बात है जब मामला कोर्ट में जाएगा, अदालत में जाएगा, तो अदालत उसको कम से कम फांसी की सज़ा सुनाएगी, इससे ज़्यादा बढ़कर कोई सज़ा हो ही नहीं सकती। उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है, लेकिन बजाय उसको फांसी लगने के, बजाय उसको कातिल कहने के, बजाय उसको बुरा कहने के, आज वो करोड़ों युवाओं का हीरो है। भारत का उसे हीरो के नाम से जाना जाता है। उस पर बॉलीवुड की एक बड़ी फिल्म भी आने वाली है जो बहुत जल्दी रिलीज भी होगी। एक विलेन से वो हीरो कैसे बना, यही अपना आप में एक बड़ी कहानी है। इसको जानने के लिए, इसको समझने के लिए आपको अंत तक बना रहना पड़ेगा। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की। दिल्ली में सांसद फूलन देवी की हत्या करने वाला एक युवक, जिसकी उम्र 25 साल थी, जिसका जन्म 17 मई 1976 को रुड़की में हुआ था। वो लड़का जब देहरादून के एक पुलिस स्टेशन में जाता है, जाकर कहता है कि मैंने इसलिए, यानी कि इसलिए नहीं, बेहमई एक जगह है, उस बेहमई में 22 ठाकुरों को लाइन से खड़ा करके इसी फूलन देवी ने गोलियों से भून दिया था। इसके बाद से फूलन देवी भी चर्चाओं में आ गई थी और फूलन देवी को मारने के बाद, उसकी हत्या करने के बाद ये युवा भी, ये लड़का भी कहीं ना कहीं चर्चा में आ गया था और इसको सीधे लेके जाया जाता है देहरादून से दिल्ली की तिहाड़ जेल में। कहा जाता है कि जब ये दिल्ली की तिहाड़ जेल में जा रहा था तो कहता है कि मैं ज़्यादा दिन यहाँ पर टिक नहीं पाऊँगा, तुम मुझे रोक नहीं पाओगे। ये उस जेल की बात कर रहा है जिस जेल को भारत की सबसे हाईटेक जेल के रूप में माना जाता है, जिस जेल में कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता, उस जेल से ये भागने की बात करता है।
और ये इस सपने को जिसने पाला हुआ था, इसको साकार करने में दो साल का समय लग जाता है। जब दो साल जेल में रहता है, वहाँ समझ जाता है कि जो उसने हत्या की है, उस हत्या के जुर्म में उसे कम से कम फांसी की सज़ा हो जाएगी और वो फिर इस दुनिया में बच नहीं पाएगा। हालांकि इसी बीच में वो लड़का लाइब्रेरी में अच्छा खासा वक्त बिताया करता था और अच्छा खासा वक्त बिताने पर कई किताबें भी पढ़ा करता था और किताब में पढ़ते पढ़ते एक दिन उसने कुछ ऐसा पढ़ लिया जिसके अंदर कुछ उसके मन में एक बात घर कर गई। उसने सोचा कि मर तो मैं गया ही हूँ, लेकिन कुछ ऐसा करके जाऊँगा जिससे पूरी दुनिया, पूरा हिंदुस्तान, पूरा इंडिया, यहाँ का हर एक बच्चा बच्चा उसको हमेशा हमेशा मरते दम तक याद रखे। मगर वो सलाखों के पीछे था, इसलिए करता भी तो क्या करता। यहाँ उसकी दोस्ती हो जाती है एक गैंगस्टर संदीप ठाकुर से और संदीप ठाकुर से कहता है कि मुझे यहाँ से निकलना है और तुम मेरी यहाँ से निकलने में मदद कर सकते हो। संदीप ठाकुर यहाँ से जेल से बाहर निकल जाता है क्योंकि उसकी जेल में रहने की जो मियाद थी वो पूरी हो चुकी थी। लेकिन संदीप ठाकुर अब शेर सिंह राणा से मिलने के लिए, शेर सिंह राणा उसका बात का नाम है, बचपन का नाम उसका पंकज राणा हुआ करता था। <coughs> बाद में उसने अपना नाम बदलकर शेर सिंह राणा रख लिया और एक कसम खाई थी, एक प्रतिज्ञा खाई थी। जब ये बेहमई में कांड हुआ था वो चार साल का था। उसने कहा कि मैं, मुझे उन ठाकुरों की हत्याओं का बदला लेना है और इस फूलन देवी को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देना है, इसको मौत की नींद सुला देना है। और वो अपना सपना पूरा करके फ़िलहाल जेल के अंदर था और जेल के अंदर ही उसने एक प्लानिंग की कि मुझे यहाँ से बाहर निकलना है और बाहर निकलने में कोई और नहीं बल्कि गैंगस्टर संदीप ठाकुर उसका दोस्त, वो मदद करने लगता है। बीच बीच में कभी कभी वो वकील के भेष में आने लगता है। संदीप ठाकुर भेष बदलने में बड़ा माहिर था। और एक दिन ऐसा भी आता है और वो दिन होता है सत्रह फरवरी दो हज़ार चार। ये दो हज़ार चार सत्रह फरवरी का वो दिन, देहरादून से यानी कि उत्तराखंड से एक टीम चलती है दिल्ली तिहाड़ जेल में शेर सिंह राणा को पेशी पर लाने के लिए, अदालत में पेश करने के लिए। और जैसे ही वो टीम जाती है, टीम में तीन सदस्य होते हैं। टीम को जाना था सत्रह मई दो हज़ार चार की सत्रह फरवरी दो हज़ार चार की सुबह लगभग आठ बजे के आसपास। लेकिन आठ बजे से पहले ही सात बजे एक पहले ही एक और टीम पहुंच जाती है। सारे कागजात जो कोर्ट के कागजात थे वो सब कुछ ऐसे तैयार करके लेके आते हैं जैसे कि सब कुछ ओरिजिनल था। ना तो कागज़ ओरिजिनल थे, ना पुलिस ओरिजिनल थी और ना ही कोर्ट के वो आदेश ओरिजिनल थे। मगर तिहाड़ जेल के बड़े बड़े ऑफिसर भी गच्चा खा जाते हैं और वो जब कागज़ तिहाड़ जेल में जब ऑफिसरों को पेश किए जाते हैं तो उसे पता चलता है कागज़ों को देखने के बाद कि आज शेर सिंह राणा की उत्तराखंड की कोर्ट में पेशी है और इसको यहाँ एक सिपाही के भरोसे उसको दे दिया जाता है, उसके हाथ में हथकड़ी लगाकर, और साथ में दिए जाते हैं चालीस रुपये ताकि रास्ते में कहीं मौका मिले तो इसको ये खाना भी खिला दिया जाएगा।
<clears throat> ये टीम यहाँ से चली जाती है। इस टीम के जाने के बाद लगभग एक घंटे बाद, यानी कि 8 बजे सुबह के, एक टीम जो अब असली वाली टीम है, जब वो आती है और आकर कहती है कि हम शेर सिंह राणा को पेशी के लिए लेने के लिए आए हैं, तो तिहाड़ जेल के हर एक अफसर की सांसें फूल जाती हैं। वो सोचने पर मजबूर होते हैं कि आखिरकार अभी एक घंटे पहले जो आए थे वो कौन थे। वो नकली पुलिस थी, नकली ऑर्डर थे, सब कुछ नकली था और नकली लोगों ने एक असली आरोपी, असली कातिल यानी कि शेर सिंह राणा को वहाँ से बाहर निकाल लिया। वायरलेस हो जाता है, चारों तरफ हंगामा खड़ा हो जाता है, पुलिस अब उन्हें ढूंढने लगती है। अब दिल्ली बहुत बड़ी है, दिल्ली में किसको कौन तलाश कर पाएगा, वो भी इतना आसान नहीं था। ये सीधे तीनों लोग पहुंच जाते हैं, यानी कि तीन तो पहले थे, ये शेर सिंह राणा सहित चारों लोग पहुंच जाते हैं कश्मीरी गेट। अब यहाँ कश्मीरी गेट पहुंचने पर सिर्फ दो जने रहते हैं, संदीप ठाकुर और साथ में जो उसका दोस्त है शेर सिंह राणा। यहाँ से वो गाज़ियाबाद की बस पकड़ते हैं और गाज़ियाबाद की बस पकड़ने के बाद सीधा चले जाते हैं मुरादाबाद। गाज़ियाबाद में संदीप ठाकुर रुक जाता है। अब मुरादाबाद में सिर्फ अकेला कोई जाता है तो शेर सिंह राणा जाता है और शेर सिंह राणा जाने के बाद अपने रिश्तेदारों से संपर्क करने की कोशिश करता है कि मुझे अब हिंदुस्तान में नहीं रहना है, मुझे यहाँ से विदेश जाना है, यहाँ से भागना है, ताकि पुलिस उसे कहीं पकड़ ना ले। इसके लिए उसने अपने रिश्तेदारों से, परिचितों से क-, संपर्क करने की कोशिश की और उसने कहा कि मुझे कुछ रुपए चाहिए। रुपए लाने में और पासपोर्ट बनवाने में उसे लगभग 2 महीने का समय लग जाता है और 1 लाख रुपए का इंतज़ाम भी होता है। 1 लाख रुपए का इंतज़ाम होते ही वो सीधा रांची के माध्यम, रा-, रांची होते हुए सीधा पहुंच जाता है कलकत्ता और वहां जाकर एक पासपोर्ट बनवाता है दिल्ली के किसी एसीपी का, जो पुलिस डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखने वाला एसीपी था, उसी के नाम से एक फर्जी तरीके से पासपोर्ट बनाया जा-, बनवाया जाता है और उस पासपोर्ट पर अस-, नाम, पता सब कुछ एसीपी का होता है जो कि ओरिजिनल होता है, लेकिन चेहरा जो होता है वो शेर सिंह राणा का होता है। अब शेर सिंह राणा यहाँ से कलकत्ता से सीधे फ़्लाइट के थ्रू पहुँच जाते हैं अ, बांग्लादेश और बांग्लादेश में लगभग 2 साल रहते हैं, क्योंकि तिहाड़ जेल में रहते हुए उन्हें एक किताब पढ़ी थी, एक कहानी पढ़ी थी, एक किस्सा पढ़ा था और एक मामला जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हुआ था वो पढ़ा था। उसको पढ़ने के बाद उसने कसम खाई थी, दूसरी, पहली कसम तो वो पूरी कर चुके थे, दूसरी कसम, कसम थी 11वीं सदी के हिंदू सम्राट Prithviraj Chauhan की, अ, जो अस्थियां थीं वो अफगानिस्तान की गजनी में कहीं ना कहीं उनके साथ अपमान हो रहा था, उनको अपमानित किया जा रहा था। और इस अपमान के बारे में पता चलता है जब विदेश मंत्री रहे थे जसवंत सिंह, जब वो कंधार में प्लेन हाईजैक होता है, उस प्लेन हाईजैक के जिन 3 आतंकवादियों को अफगानिस्तान के उन लोगों को सौंपना था और वहाँ से भारत के लोगों को प्लेन को वापस लाना था, जब ये अदला बदली का दौर चल रहा था तो उस वक्त सन, जब जसवंत सिंह अफगानिस्तान पहुंचते हैं तब उन्हें पता चलता है कि मोहम्मद गौरी की जो मज़ार है उस मज़ार के बराबर में एक समाधि बनी हुई है। वो समाधि किसी और की नहीं बल्कि हिंदू सम्राट पृथ्वीराज सिंह चौहान की बनी हुई है। और उस मज़ार पर जाने के लिए उस समाधि से पैरों से कुचलते हुए उसको जाना पड़ता है, अपने जूते चप्पल उस पर रखने पड़ते हैं और साथ ही उसकी बेकदरी की जाती है, बेइज्जती की जाती है, अपमानित किया जाता है। ये बात खुद जसवंत सिंह ने भारत के संसद में भी बोली थी, लेकिन भारत की सरकार कुछ भी नहीं कर पाई। उस समाधि को लाने के लिए कोई संकल्प ना लिया, ना कोई कोई कोशिश नहीं की थी। कोशिश करते तो शायद ले आते, लेकिन उनके लिए शायद वो बेकार की चीज़ थी। लेकिन बेकार की चीज़ एक व्यक्ति के लिए नहीं थी और वो थे शेर सिंह राणा। शेर सिंह राणा दो साल तक वहाँ रहते हैं, यानी कि बांग्लादेश में रहते हैं, और उसके बाद प्रण तो कर ही लिया था, यहाँ से सीधा फ्लाइट के माध्यम से पहुँच जाते हैं दुबई और दुबई से पहुँच जाते हैं सीधा Afghanistan. Afghanistan काबुल होते हुए और उसी गजनी शहर में पहुंच जाते हैं, जिस गजनी शहर के अंदर मोहम्मद गौरी की वो मज़ार बनी हुई थी। और मज़ार के ठीक बाहर उन्होंने अपनी आंखों से देखा, उसे अपने कैमरे में कैद किया और लगभग 33 मिनट की एक वीडियो तैयार की और उस समाधि को खोद कर उसमें से जो अस्थियाँ थी निकाल कर उसे अपने एक पाक से बर्तन में लेकर और सीधा हिंदुस्तान के लिए वो रवाना होते हैं और उसमें लग जाते हैं कई साल। यानी कि सन 2006 के ये वाक़या है जब उसी एसीपी का पासपोर्ट रिन्यूअल कराने के लिए उन्हें कलकत्ता में आना पड़ता था। कलकत्ता में पता चल गया था पुलिस को और भारत की कुछ एजेंसियों को कि शेर सिंह राणा बांग्लादेश से होता हुआ ये कलकत्ता पहुंचेगा और कलकत्ता में अपना उस पासपोर्ट का रिन्यूअल कराएगा। जैसे ये गेस्ट हाउस में बैठा हुआ था, शेर सिंह राणा को पुलिस दबोच लेती है और पकड़ के सीधा तिहाड़ जेल लेके आती है। अब तिहाड़ जब जेल जब लाया जाता है शेर सिंह राणा को, तो वो दो साल जो फरारी के थे, उस फरारी के बीच में जो काम किया था, एक ऐसा काम जो अच्छे अच्छे बिरला नहीं कर सकते, एक ऐसा काम जो एक युवा ने तालिबानियों से टक्कर ले ली, एक ऐसा काम जो Afghanistan की जड़ में जाकर, उसके अंदर जाकर पृथ्वीराज सिंह चौहान की अस्थियों को वापस लेके आ जाते हैं। जब ये किस्सा उन्होंने सुनाया और ये किस्सा जब अखबारों में छपता है तो कहीं ना कहीं फूलन देवी की हत्या का मुद्दा दब जाता है और पृथ्वीराज सिंह चौहान का मुद्दा उठ जाता है। वो विलेन वो हीरो बनने वाला था, वो विलेन कहीं ना कहीं हीरो बन चुका था, करोड़ों दिलों का, करोड़ों युवाओं का। अब उसकी गाथा गाने लगी, अब उसके किस्से कहीं ना कहीं सुनाए जाने लगे। मगर वो जेल जा, जा चुका था और जेल जाने के बाद <clears throat> उसको भारत सरकार की तरफ से, यानी कि अगर हम बात करें चौदह अगस्त 2014 को फूलन देवी हत्याकांड में उसको उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई, साथ ही एक लाख रुपए अर्थदंड की भी सज़ा सुनाई गई। यानी कि एक लाख रुपए जमा करने थे और पूरी ज़िंदगी यहाँ सलाखों के पीछे रहना था। सलाखों के पीछे रहते हुए ही सन 2012 में उन्होंने जो उत्तर प्रदेश से किस के किसी स्थान से इलेक्शन भी लड़ा, लेकिन उन अस्थियों का जो बताते हैं कि उन अस्थियों को ले जाकर उन्होंने गाज़ियाबाद के पिलखुआ में एक मंदिर बनवाया है पृथ्वीराज चौहान का। ये सब हीरो बनने की उनकी गाथा है, उनकी कहानी है। आज न जाने कितने सोशल मीडिया पर, कितनी जगहों पर उनकी इस बात की चर्चा होती है। जब शेर सिंह राणा का नाम लिया जाता है तो युवा बड़े फ़ख्र के साथ उन्हें अपना हीरो मानने से गुरेज नहीं करते, इनकार नहीं करते, जबकि उन पर फूलन देवी की हत्या का आरोप जो लगा हुआ था। इसी बीच में सन 2016 में हाई कोर्ट में वो ज़मानत के लिए अर्जी देते हैं और अर्जी देने के बाद उनकी ज़मानत को स्वीकार कर लिया जाता है और वो बाहर निकलते हैं। और फिर एक मौका ऐसा भी आता है और वो मौका था उनकी शादी का, यानी कि मध्य प्रदेश के पूर्व विधायक राणा सिंह, राणा प्रताप सिंह की बेटी प्रतिमा राणा की शादी तय होती है इनसे। और शादी अभी हीरो बनने की एक और किस्सा इनका बाकी था और वो था जब पूर्व विधायक अपनी बेटी की यानी कि प्रतिमा की शादी शेर सिंह राणा से करने की बात करते हैं तो साथ में कहते हैं कि 10 करोड़ 31 लाख रुपए इनको दहेज में दिया जाएगा। मगर सन 2018 में शादी हो रही थी और जब इस शादी का वक्त आता है तो कहते हैं कि मुझे कोई भी पैसे नहीं चाहिए, मैं सिर्फ चांदी के एक सिक्के से शादी करना चाहूँगा, जो चाहे उसकी कीमत कितनी भी हो, चांदी के एक सिक्के से शादी होती है। और ये बात भी अखबारों की सुर्खियाँ बन जाती है, ये बात भी सोशल मीडिया की सुर्खियाँ बन जाती है और साथ ही सुर्खियाँ बनती है वो प्रतिमा राणा जिसने ये कसम खाई थी कि मैं शेर सिंह राणा से शादी करूँगी और ऐसे ही एक शेर सिंह राणा को जन्मूंगी ताकि वो भी भारत के इतिहास में कोई ना कोई इतिहास रचे। तो वाकई दोस्तों ये कहानी अपना आप में वाकई दिलचस्प है कि एक व्यक्ति ने जो कि फूलन देवी जिस पर 22 ठाकुरों को उनकी नरसंहार करने का आरोप था, उनको खड़े कर करके गोलियां मारने का आरोप था और उसी की हत्या जब की थी तो ये भी बताया जाता है कि ये एक अपने इंटरव्यू में शेर सिंह राणा कहते हैं कि जिस दिन <clears throat> जिस दिन क्या सत्रह पच्चीस जुलाई 2001 को ये जाकर एकलव्य एक सेना बनाई हुई थी फूलन देवी ने, उस एकलव्य सेना में शामिल होने के लिए वहाँ जाते हैं, उनका फूल मालाओं से स्वागत भी होता है और साथ ही आ, उस, उस दिन पूजा पाठ करने के बाद फूलन देवी ने खीर बनाई थी और खीर वो अपने हाथों से खुद शेर सिंह राणा को दी थी और शेर सिंह राणा को देने के बाद कहा कि तुम इसे खाओ, बाकी सब लोग भी खा रहे थे। शेर सिंह राणा ने वो उस खीर को खाने के बाद फिर बाहर चले जाते हैं और नकाब में लगभग दोपहर के डेढ़ बजे के आसपास यानी कि एक बजकर तीस मिनट के आसपास वो उन्हीं के बंगले के सामने आकर अपने तीन साथियों के साथ और ताबड़तोड़ गोलियां बरसा देते हैं और कहते हैं कि आज मैंने बेहमई हत्याकांड यानी नरसंहार का बदला ले लिया है फूलन देवी को मारकर। इस बात को लेकर भी कहीं ना कहीं वो ठाकुर समाज में हीरो बन जाते हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति भी है जिसने उन 22 ठाकुरों की हत्या का बदला लिया था। दोस्तों इस कहानी को, इस किस्से को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहां भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।